मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लग मेरे वीडियो स्थेक तो लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूला नमस्कार शात्रो शात्रो मैं बसंत पार थ्री एंसियाटी हिंदी कलास एर्थ के लिए वेरी शॉर्ट कॉस्चन आंसर लेके आई हूँ तो ये बहुत ही इंपोर्टन है जो आपकी प्रिक्षा होने वाली है फाइनल तो उसके लिए मैंने ये लास्ट वीडियो बना दिया है आपके शॉर्ट आंसर प्रश्ण के उत्तर का तो आईए देखते हैं वीडियो थोड़ा लंबा है क्योंकि इसमें मैंने 40 प्रश्णों के उत्तर जो हैं शॉर्ट आंसर डाले हैं तो आप इनको पढ़कर अवश्य जाना अपनी प्रिक्षा के लिए helpful रहेंगे प्रशन नंबर एक आलम आरा फिलम के पहले पाशर्व गायक थे कौन थे आलम आरा फिलम के पहले पाशर्व गायक कौन थे डबलू एम खान कौन थे डबलू एम खान पाशर्व गायक जो थे जो पीछे गायत थे परदे के पीछे वो पहले कौन थे डबलू एम खान जब सिनेमा ने बोलना सीखा पार्थ में नायक और स्टेंट मैन कौन था मीन उसने नायक का भी रोल किया था और स्टेंट मैन का भी रोल किया था तो उसका नाम बताना है आपको वह कौन थे जिन्होंने ये दोनों रोल प्ले किये थे स्वाक फिल्मों के युग में किस भाषा का महतब बढ़ा जब स्वाक फिल्में थी में बाके बोलने वाली जो फिल्में होती हैं कि जब शुरू होई थी तो उसमें किस भाषा का महतब बढ़ गया था किस भाषा को महतब दिया जाता था कौन कौन सी को दिया जाता था, हिंदी और उर्दू बाशा को अधिक महत्तब दिया जाता था, जब अस्वाक फिल्मों की शुरुआत हुई नायक के रूप में सबसे पहले किसका चैन हुआ था, सबसे पहले कौन नायक चुना गया था उसका नाम बिठल ना बिठल का तो सबसे पहले नाय कौन थे बचो बिठल सुदामा कहां जा रहे थे शात्रो ये Mixed Chapter के आपके Short Answer प्रशन है जो मुझे लगा कि आपकी प्रिक्षा में आ सकते है तो इसलिए मैंने Last तक डाल दिये है सुदामा कहां जा रहे थे अपने मित्र श्री क्रिशन से मिलने कहां जा रहे थे श्री क्रिशन से मिलने सुदामा की पतनी ने श्री क्रिशन के लिए भेंट सवरूप क्या दिया था जब वो उनसे मिलने जा रहे थे तो सुधामा की पतनी ने क्रिशन के लिए क्या भेजा था तंदूल तंदूल क्या होते हैं राइस पुड़ु कोटई जिले में साइकल चलाने का कैसा अंदोलन चला तो पुड़ु कोटई जिले में कैसा अंदोलन चला था साइकल चलाने का उसका नाम सामाजिक अंदोलन था वो सोशल मोवमेंट उस अंदोलन का क्या नाम था सोशल मोवमेंट समाजिक अंदोलन पुडु कोटई जिला किस परदेश में है मीन कौन सी स्टेट में है पुडु कोटई जिला जो है डिस्टिक जो है वह कौन सी स्टेट में है तमिल नाडू कौन सी स्टेट में है शात्रो तमिल नाडू साइकल प्रशिक्षन से महलाओं में क्या बदलाब आया जब महलाओं ने साइकल चलाना शीक लिया तो उनके जीवन में क्या बदलाब आया था आतम सम्मान की भावना का विकास हुआ महलाओं में वो उन से सेल्फ कॉन्फिडेंस बड़ा सेल्फ कॉन्फिडेंस जब बच्चो आ जाता है तो हम कोई भी काम बड़ी खुशी से कर सकते हैं तो अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस आतम सम्मान जो होता है आतम सम्मान की भावना मीन सेल्फ रिस्पेक्ट तो उसका भी विकास होने से हमारे अंदर जो है किसी भी काम करने की शक्ति उत्पन हो जाती है आटोमेटिक ही जब आतम सम्मान की बात आती है तो साइकल महला दिवस कब मनाया गया अब आपको यहां पर सन बताना है कि साइकल महला दिवस जो था कब मनाया गया था तो कब बनाया गया था 1992 में 1992 में अकवरी लोटा पाठ में किस कालपनिक कथा का बंडन है मिर एक कालपनिक कथा है उसमें अकवरी लोटा पाठ में तो उस कथा का नाम बताना है उस कथा का नाम है शात्रो जहांगीर अंडा जहांगीरी अंडा और अकवरी लोटा जो कालपनी कथाएं साट साच चल रही हैं उस कहाने में अकवरी लोटा पाने के लिए अंग्रेज ने कितना मुल्य कुटाया याद है आपको कुछ कि अकवरी लोटा पाने के लिए कितना मुल्य दिया था उसने 500 ते davean मेज़र डगलस भारत में से कौन सी बस्तु लेकर गए थे अब मेजर डगलस वो उसने परानी बात बता दी कि मेजर डगलस जो थे भारत में आये थे तो उन्होंने कौन सी बस्तु लेकर गए थे जहंगीरी अंडा जाउलाल ने अपनी पतनी को रुपए देने में कितने दिन का समय लगा दिया जाउलाल ने पतनी को रुपए देने में कितने दिन का समय लगा दिया शात्रो साथ दिन का सूर्दास के पद की भाषा कौन सी है सूर्दास के जो पद लिखे गए है वह कौन सी भाषा में है ब्रज भाषा में क्रिशन गोपियों के घर से कहां से मखन चुराते थे शिंके की हांडी से उंचा टंगा रहता है शिंका उसमें रखी हांडी होती है मिट्टी का बरतन हांडी को बोलते हैं मिट्टी के बरतन को बोलते हैं हांडी आप लोगों ने सभी ने देखी होगी तो उसमें से चुराते थे नागिन सी में किस अलंकार का प्रयोग हुआ है किस अलंकार का प्रयोग हुआ है उपमा अलंकार मिन उसकी नागिन के साथ उसकी उपमा की गई है तुर्ना की गई है लेख के हाथ पर बेर की जाड़ी से क्या गिरा था क्या गिरा था पत्ता गिरा था प्रित्वी के भीतर खोखले स्थान तक पहुँचने में बूंद को कितनी दूर चलना पड़ा कितनी दूर चलना पड़ा था एक मील दूर पिंड किसकी और तेजी से बढ़ रहा था सूर्य की और बूंद तीन दिन तक कहा सांसत बोगती रही दुख बोगती रही पेड़ की पतियों पर क्रोध और ग्रिना से किसका श्रीर काप उठा बूंद का बूंद की कथा सुनकर लेखक ने क्या कहा मेरे पास तुम सुरक्षित हो मिन सेफ हो पोस कहां से आई थी बेर के पेड़ में से सांप की गुफा कैसी थी सांप की गुफा कैसी थी शात्रो अंधेरी थी चतुर कौन था चतुर कौन है चतुर वही है जो प्राणों की बाजी लगा कर जिंदगी के हर खत्रे का बहादुरी से सामना करे सांप ने क्या सुना उसने सुना कि लहरों को गीत गाते हुए सुना क्या सुना था सांप ने लहरे जो हैं वह गीत गा रही है साहसी लोग कहकर किस की तरफ इशारा किया साहसी लोग ऐसा कहा है कौन साहसी है किस की तरफ इशारा किया था बाज के रूप में स्वतंतरता की चाह रखने वालों को लिए कहा है बाज के रूप में जो स्वतंतरता की आजादी की इंडिपेंडेंटेंस तक चाह रखते हैं इच्छा रखते हैं उनको कहा था उनकी तरफ इशारा हुआ था ये गवरया की टोपी जो थी किसने पांच फूल ने जड़ दिये किसने लगाये थे पांच फूल गवरया की टोपी पर सोचो दर्जी ने दर्जी को क्या बोलते है एंगलिश में टेलर कोरी क्या काम कर रहा था जब गवरया जो थी वह है उसके पास गई तो कोरी क्या काम कर रहा था अब कोरी का क्या काम है सूथ कात रहा था राजा की अचकन के लिए सूत कात रहा था ऐसा भी पूछ सकते हैं कि कोरी का क्या काम होता है तो वो क्या काम करता है सूत काता है गवरा कैसा था? कैसा था गवरा उसकी नेचर के बारे में पूछा है कि वह कैसा था? तनिक समयधार इसलिए शकी भी था थोड़ा सा शक भी करता था समयधार भी था गवरा और वो शक भी करता था आदत उती है न कियों कि गवरा और गवरईया के शरीर को कैसा बता रहा है गवरा जो था गवरईया के शरीर को कैसा बता रहा है कि सुघड मीन स्ट्रोंग सुघड क्या होता है स्ट्रोंग टोपी कौन पहनता है ये कौन बोला था गवरईया को बोला ना गवरा ने कि टोपी कौन पहनता है राजा गवरईया धुनिया के पास क्यों गई थी अब दुनिये के पास क्यों गई थी गवया दुनिया क्या काम करता है रूई दुनवाने का कौटन बूल सूत कैसा था यान कैसा था वो कैसा होता है खुर्दरा होता है मलाइम होता है या लच्चेदार तो शात्रो महीन और लच्चेदार था फिनर और वेक्स्ट कैसा सूत था महीन और लच्छेदार गवरिया ने क्या इच्छा प्रक्ट की क्या इच्छा प्रक्ट हुई थी गवरिया की की टोपी पहलने की अब ये टोपी पहलने की इच्छा उसमें के मल में प्रक्ट हुई तो उसकी इच्छा कैसे पूरी हुई दे बुन रहा था गबरेया की इच्छा एपेटी की पूरती का क्या साधन मिल गया अब क्या साधन मिला था गबरेया की इच्छा की पूरती का क्योंकि इच्छा तो उसके मन में जागी थी अब उसकी इच्छा कैसे पूर्ण कर रहे हैं प्रभू सबकी इच्छा करते हैं बगव पूरी करेंगे उमीद मत शोड़ना कूड़े के डेर में चुगते चुगते उसे क्या मिला रूई का एक फाहा मिला बागा कौन बुन रहा था अब ऐसे भी कोश्चन तो किसी भी तरह से ढाल सकते हैं आपके टीचर तो मैंने कोशिश की है कि आपको दोन तरह से समझाया जाए कि ऐसे भी कोश्चन आता है ऐसे भी आता है तो भागा कौन बुन रहा था अभी उपर बताया था बुनकर गबरिया ने राजा को कैसा बताया अब गबरिया जब टोपी पहन के राजा के पास गई थी तो क्या क्या हुआ था आप लोगों ने कहाने में पढ़ा होगा तो उसमें राजा को कैसा बताया था गवरिया ने डरपोक की राजा क्या है डरपोक तो शात्रो आशा करते हूं कि आपको ये वीडियो आपके एक्जाम के लिए बहुत ही हैलप हुड रहे हैं अरे बचो जिन्होंने मेरे चैनल को अब इता सब्सक्राइब नहीं किया है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको मेरे अने माली वीडियो का नया नोटिफकेशन मिल सके लाइक और शेयर भी जरूर करते ना